आज बनाएंगे बंगाली fish curry और इसे मैं बना रही हूँ hilsa fish के साथ, जिसे इलिश भी कहा जाता है। ये बहुत ही टेस्टी होती है और चावल के साथ ये करी खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो करी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ दो बड़ा चम्मच काली सरसों और दो बड़ा चम्मच पीली सरसों। काली सरसों का अपना एक थोड़ा तीखापन होता है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप दो बड़े चम्मच की जगह एक बड़ा चम्मच ही काली सरसों लें और एक बड़ा चम्मच पीली सरसों लें। अब इसमें एक बड़ा चम्मच खसखस ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया डालकर इसमें पानी ऐड करेंगे और पानी को हमें इन सभी चीज़ों के लेवल तक डालना है। इतना पानी डालने से सभी चीज़ें अच्छी तरीके से फूल जाएंगी और पानी भी ज़्यादा नहीं होगा। चम्मच से सभी चीज़ों को पानी में अच्छी तरह से मिला देंगे और आधा घंटा भीगने के लिए रख देंगे, जिससे सारी चीज़ें पानी में अच्छी तरह से फूल जाएगी और पीसने में बिल्कुल आसानी रहेगी। और ये मैंने 700 ग्राम hilsa fish ली है। फ़िश को अच्छी तरह से धो लिया है। ये फ़िश काफ़ी बड़ी थी, जिसमें से कुछ पीसेस मैंने फ्राई के लिए निकाल लिए हैं और इतने पीसेस मैंने करी के लिए अलग कर लिए हैं। hilsa fish जितनी बड़ी होती है खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे और एक साइड अच्छी तरह से हल्दी और नमक को लगा लेंगे और फिर पलट कर दूसरे साइड भी थोड़ी हल्दी और नमक डालकर अच्छी तरह से लगा लेंगे। तब ये दूसरी तरफ भी थोड़ा थोड़ा हल्दी और नमक डालेंगे और अच्छी तरह से फ़िश में लगा लेंगे। हल्दी और नमक को फ़िश में अच्छी तरह से लगाने के बाद इसे ढक कर एक साइड रख देंगे। और ये देखिए सरसों भी अच्छी तरह से फूल गई है और पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। अभी इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब इसे मिक्सर जार में डाल देंगे और पहले बिना पानी डाले पीस लेंगे। तो इस तरह से मैंने ये सरसों को पीस लिया है। अब इसे इकट्ठा कर लेंगे। अब इसमें सात से आठ कलियाँ लहसुन की और एक हरी मिर्ची तोड़कर डालेंगे। इस रेसिपी में आगे भी हम हरी मिर्ची और डालने वाले हैं, इसलिए अभी पीसते वक्त एक ही हरी मिर्ची डालनी है। अब ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड करेंगे और अब इसमें थोड़ा नमक डालकर पीसेंगे। नमक डालकर पीसने से जो राई का कड़वापन होता है वो निकल जाता है। तो इस तरह से मैंने ये मसाले को अच्छी तरह से पीस लिया है और ये एकदम क्रीमी है और इसमें जो आपको ये काले काले दाने दिख रहे हैं वो राई के छिलके हैं जो अच्छी तरह से पीस गए हैं। अब मिक्सर में थोड़ा सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे और जार में जो पानी है इसे हम करी में इस्तेमाल करेंगे। अब एक पैन में पाँच से छः बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें मछली के पीसेस रख देंगे और जितने पीसेस पैन में आराम से आ जाए उतने ही रखें। मीडियम टू हाई फ्लेम पर दोनों साइड फिश को एक एक मिनट ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से ये थोड़ी सी कड़क हो जाएगी और इसका जो टेस्ट है वो भी कम हो जाएगा। तो ये एक साइड से मैंने एक मिनट फ़िश को फ्राई कर लिया है। अब इसे पलट देंगे और दूसरे साइड से भी एक मिनट फ्राई करेंगे। तो इस तरह से मैंने फ़िश को फ्राई कर लिया है। ऐसे ही बाकी के पीसेस भी कर लेंगे और ये सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक पक भी गई है। बंगाली करी के साथ hilsa fish बहुत ही अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपको hilsa fish नहीं मिलती है तो आप इसे रेहू या कतला के साथ भी बना सकते हैं। तो फ़िश के पीसेस को मैंने दोनों साइड से एक एक मिनट फ्राई कर लिया है। अब बचे हुए तेल में एक छोटा चम्मच कलौंजी डालेंगे, दो हरी मिर्चें तोड़कर डालेंगे और हल्का सा फ्राई करेंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को बारीक कट करके डालेंगे और एक दो मिनट भूनेंगे।
अब इसमें क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। आधा छोटा चम्मच काश्मीरी मिर्च डालेंगे, ये कम तेज़ होती है, ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ग्रेवी का रंग ज़्यादा लाल हो जाएगा। अब इसमें ये पिसा हुआ सरसों का मसाला डालेंगे और जार में थोड़ा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और कटोरी में थोड़ा सा पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जो मसाला हमने भिगाकर पीसा था फूल कर उसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा हो गई है। तो अगर आपको सरसों का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद नहीं है तो जो हमने काली और पीली सरसों दो दो बड़ा चम्मच ली थी, उसकी जगह आप एक एक बड़ा चम्मच भी ले सकते हैं। आपकी ग्रेवी थोड़ी सी पतली हो जाएगी, पर सात सौ ग्राम मछली के लिए वो काफ़ी रहेगी। तो अब ग्रेवी में बॉयल आ गया है। अब इसे ढाकर लो फ्लेम पर पाँच मिनट पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। पाँच सात मिनट पका लेने से मसाले का कच्चापन चला जाएगा और ग्रेवी काफ़ी टेस्टी हो जाएगी। तो मसाले को पकते हुए पाँच सात मिनट हो गया है और तरी भी ऊपर आ गई है। अब इसमें पानी ऐड करेंगे तो ग्रेवी को आप कितना पतला रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी ऐड करें। तो ये देखिए ग्रेवी को मैंने अभी इतना पतला रखा है और बाद में ये रखे रखे थोड़ी और थिक हो जाती है। करी में मुझे नमक कम लग रहा है, इसलिए थोड़ा नमक और ऐड कर रही हूँ। एक नींबू का रस ऐड करेंगे जिससे करी का टेस्ट काफ़ी इन्हांस हो जाएगा। अब इसमें बॉयल आने देंगे। तो जब बॉयल आना शुरू हो जाए तो इसमें मछली के पीसेस डाल देंगे। ये करी स्टीम राइस के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और थोड़ा थोड़ा इसका जो टेस्ट है वो कढ़ी के जैसा आता है। प्लेट में जो तेल बचा है उसे भी ग्रेवी के ऊपर डाल देंगे और दो हरी मिर्चें तोड़कर डालेंगे। तो टोटल इसमें मैंने पांच हरी मिर्ची डाली है, एक मसाला पीसते वक्त, दो बघार के टाइम पर और दो मैं अभी ऐड कर रही हूँ। आधा छोटा चम्मच काश्मीर मिर्च डाली है और सरसों का भी तीखापन होता है, तो इतना तेज़ ग्रेवी के लिए काफ़ी होगा। अगर आप ज़्यादा तेज़ खाते हैं तो थोड़ी सी लाल मिर्च इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसे ढककर लो फ्लेम पर सिर्फ दो से तीन मिनट पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो ये गर्मा गर्म बंगाली स्टाइल में hilsa fish curry बनकर तैयार है और इसे गर्मा गर्म चावल के साथ आप सर्व करें। दिखने में ये करी जितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है, खाने में आपको ये उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी और इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अलग आता है। और थोड़ा सा मैंने इसे अपने तरीके से बनाया है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और इसके अलावा मैं कोकनी fish curry की रेसिपी भी शेयर कर चुकी हूँ, वो भी बहुत टेस्टी लगती है, आप उसे भी ट्राई ज़रूर करें। और इसके साथ ही मैं आपके साथ और भी अलग अलग फ़िश की रेसिपी शेयर करूँगी। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट ज़रूर कर दें। और आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर कर दें।